हेलो फ्रेंट्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास्थ्रीवन टेक तो फ्रेंट्स अगर आप एक यूट्यूब क्रियेटर हैं और आप अपनी यूट्यूब वीडियो को अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स के उपर शेयर करते हैं और आपके माइंड में किश्चा हमेशा रहती है कि क्या मुझे उससे विडियो जो मिलेंगे वो काउन्ट होंगे या नहीं मेरी वीडियो के उपर चलेंगे या नहीं, क्यी में उससे पैसे कमा पाऊंगा या नहीं तो friends मैं आपको बताना चाता हूँ कि ये सब जो है वो आपको YouTube वीडियो को शेर करने के सही तरीके पे निर्भर करता है क्योंकि कुछ platforms ऐसे हैं जहाँ पे अगर आप अपनी वीडियो को शेर करते हैं जहाँ पे अगर आप अपनी वीडियो को शेर करते हैं तो वहाँ से आपको ना तो views मिलेंगे और ना ही आपकी ads उसके उपर चलेगी तो इन सारी चीजों को मैं detail में यहाँ पे discuss करने वाला हूँ और आपको अच्छे से समझाने वाला हूँ कि अगर आपको अपनी वीडियो को शेर करना है तो उसका सही तरीका क्या है और इन सारे platforms की जो भी मैंने अभी बताए उनको मैं detail में इस वीडियो में आपको समझाऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं पहले अपने last वीडियो के winner के बारे में बता देता हूँ तो मेरी last वीडियो के उपर जिसका पहला comment आया था उसका channel आपको मेरी screen के उपर दिखाई दे रहा होगा तो प्लीज जाके इनके channel को support कीजिए और इनके channel का link में आपको वीडियो के description box में भी डाला हुआ है तो आप वहाँ से जाके भी इसको check out कर सकते हैं और इनने जरूर support करें अब वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे channel के उपर नहीं है तो please मेरे channel को subscribe करें और notification bell को on करके उसे all पे set कर लें जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नहीं वीडियो की update सबसे पहले मिले तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो friends मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से इससे समझाता हूं जिससे आपको ज़्यादा confusion भी नहीं रहेगा और आपको अच्छे से समझ भी आ जाएगा तो friends अगर आप अपनी YouTube वीडियो को ऐसे platforms के उपर share करते हैं ऐसी application के उपर share करते हैं जहाँ पर YouTube का जो player है वो inbuilt है तो आपको वहाँ से views तो मिल जाएंगे लेकिन वहाँ पर आपकी ads जो है वो आपकी वीडियो के उपर नहीं चलेगी जैसा मैं आपको एक example देके समझाता हैं उसके अंदर जो है वो YouTube का जो player है वो inbuilt होता है अगर हम वहाँ पे कोई video देखेंगे तो शेयर चैट के अंदर ही वो player में चल जाएगी जो YouTube का player है तो वहाँ से हमें views तो उसके उपर से मिल जाएंगे लेकिन उसकी ads जो है वो वहाँ पे show नहीं होंगी वो वहाँ पे न करते हैं तो वह WhatsApp के अंदर ही PIP mode में चल जाती है मतलब वह आपको YouTube पे redirect नहीं करती वह WhatsApp के अंदर ही वहाँ पे चोटी सी window open हो जाती है और वहीं पर वीडियो चलने लग जाती है तो ऐसे case में क्या होगा ना तो आपको views count होंगे और नहीं आपकी वीडियो के उपर ads तो अगर आप link पे click करके YouTube पे redirect हो जाओगे तब तो आपके views count हो जाएंगे लेकिन Facebook ऐसा होने नहीं देता वो अपने platform से आपको YouTube के platform पे redirect नहीं होने देता वो अपने platform के उपर ही अपनी वीडियो को चलाता है तो जिससे आपको ना तो वहाँ से views मिलेंगे और ना ही आपक YouTube को किसी ऐसे platform पे share करते हैं website या blog के अंदर उसे embed करते हैं तो वहाँ से आपको views भी मिलेंगे और आपकी वीडियो के उपर ads भी चलेंगे तो वहाँ से आपकी दोनों चीजे count हो जाएंगे और आप उससे पैसे भी कमा पाएंगे तो friends अब आपको यह clear हो गया होगा कि अग आपके mind में तो आप मुझे नीची comment section में comment करके जरूर बताएं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो इसे like और share जरूर करें thank you